और अब खबर दिली के राजेंदर नगर से जहां एक जूस की दुकान में जूस में कैमिकल मिलाने का मामला सामने आया जिस जूस विक्रेता में मिलावट करने के लिए लाल रंग का इस्तमाल करते थे जूने एक पुलिस कर्मी ने मिलावट करते रंगे हाथो पकड़ा वही मौकी पर पहुची फूड और सेफटी आखी टीम और इंस्पेक्टर ने जूस के सैंपल लिए पुलिस ने बताया कि फूड सेफटी विभाग से सैंपल की रिपोर्ट मिलने के बाद मामले में आगे की कारवाई की जाएगी पैसे देकर भी जूस के नाम पर आपको क्या क्या पिलाया जा रहा है ये तस्वीर उसका उधारण है हाली में जूस में यूरिन मिला कर बेचने का मामला सामने आया था जिसके बाद से लोग जूस की शुद्धता को लेकर काफी सजक दिख रहे हैं ताजा मामला दिल्ली के राजेंदर नगर थाना क्षेतर का है जहां शंकर रोट पर जूस की एक दुकान में दुकानदार जूस में रंग मिला कर बेच रहा था ऐसा नहीं है कि दुकानदार को लोगों ने पहली बार ऐसा करते पकड़ा हो आरोब है कि इससे पहले भी दो तीन बार इसे रंग मिलाते देखा और चैतावनी देकर छोड़ दिया लेकिन बावजुदिस के दुकानदार अपनी हरकत से बाज नहीं आया और जूस में केमिकल मिला कर बेचता रहा आरोब है कि आसपास के लोगों ने दुकान पर काम करने वाले लोगों की पिटाई भी की दरसल एक दुकानदार का नाम राहुल है तो दूसरे का नाम अयूब खान है लेकिन जब लोगों ने पहले उससे नाम पूछा तो उसने चौधरी बताया हाला कि बाद में पूछे जाने पर उसने अपना सही नाम बताया जूस विक्रेता का कहना है कि वो ये सब अपने मालिक के कहने पर करता था दुकान के मालिक शोईब ने उसे जूस में केमिकल मिला कर लोगों को पिलाने को कहा था मामले की सूचना मिलते ही मौके पर फूट सेफटी इंस्पेक्टर पहुंचे और जूस के सेंपल लिए जिसकी रिपोर्ट आने के बाद आगे की कारवाई की जाएगी जाएगी जाएगी